हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो Kajal Pregnancy Point. तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी गर्भ अवस्था भी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आठवें और नौवें महीने में अगर आपको इन जगहों पे दर्द होता है, मैं आपको कुछ ऐसे पांच जगहों के दर्द बताऊंगी जिसको सुनकर आप तुरंत जो है एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो baby Boy है। फ्रेंड, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर आप एक गर्भवती महिला हैं और अगर आपने पहली बार जो है कंसीव किया है तो आपके मन में बहुत सारे ऐसे सवाल चलते होंगे कि मेरे गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो लड़का है या फिर लड़की है। फ्रेंड्स, मैंने जब baby Boy कंसीव किया था और मुझको देख करके ओल्ड वाइफ्स ने जो बताया था मैं आपको वही बताऊंगी, और मुझे मेरी पूरी pregnancy में किन किन जगहों पे जो है दर्द बना रहा था और जो ओल्ड वाइफ्स मुझको देख करके बोलती थी कि अगर ऐसी जगहों पे दर्द होता है तो ये baby Boy के सिम्टम्स होते हैं। तो आज मैं आपके साथ जो है पांच कुछ ऐसे दर्द आपको बताने वाली हूँ जिससे आप बहुत ही तेज़ी से अनुमान लगाएंगे कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है baby Boy है। ठीक है फ्रेंड, क्योंकि जब एक गर्भवती महिला होती है, अगर उसके पास पहला बच्चा जो है एक लड़का होता है तो वो सेकंड टाइम लड़की के बारे में ज़रूर सोचती है, और वहीं पे अगर उसके पास फर्स्ट बार में अगर लड़की होती है तो सेकंड टाइम पे ऐसे सोचती है कि मुझे जो है एक baby Boy हो जाए और मेरी एक फैमिली छोटी सी कंप्लीट हो जाए। मेरे इस वीडियो से, इस चैनल से कोई भी लिंग का भेदभाव नहीं है, बट मैं अपना एक्सपीरियंस जो है आपके साथ शेयर करना जानती हूँ। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो पहला जो सिम्टम्स है फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा मेरे अंदर पूरे नौ महीने तक बना रहा था, वो था सर का दर्द। अगर आपकी भी पूरी pregnancy में हल्का हल्का जो है सर में दर्द बना हुआ है, आप मतलब कि ज़्यादा मोबाइल भी नहीं देख रहे हो और ज़्यादा जो है टीवी भी नहीं देख रहे हो और तब भी जो है आपके हल्का हल्का सर में दर्द बना हुआ है, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby Boy है। फ्रेंड्स, ये मेरे घर वाले और मेरे घर की जो ओल्ड वाइफ्स होती हैं वो देख करके मुझे बताती थी कि जब सर में दर्द बना रहता है सर के अंदर तो baby Boy होता है। बट मैं आपको बताना चाहती हूँ फ्रेंड, देखिए जो मेरी राय है ना, अगर आपके सर में दर्द बना हुआ है तो आप ज़्यादा टीवी देख रहे होंगे, ज़्यादा मोबाइल देख रहे होंगे, या फिर आपकी बॉडी के अंदर पानी की कमी हो सकती है, और या फिर आपको जो है ना, देखिए पहले तो अपने डॉक्टर से कंफर्म ज़रूर करवाना है कि सर में दर्द क्यों हो रहा है। ठीक है, मैंने भी करवाया था बट जब वो नॉर्मल आया था तब मैं चुपचाप बैठी थी, नहीं तो आपको जो है हाथ के ऊपर हाथ धर के नहीं बैठना है, क्योंकि सर में दर्द का कारण एक तरह से जो है बीपी भी होता है। क्या पता आपका बीपी हाई हो रहा है या डाउन हो रहा है, इसलिए जो है आपके सर में दर्द हो सकता है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा हेडेक की प्रॉब्लम हो रही है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें ताकि आपके जीवन में कोई भी समस्या ना आए। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद जो है दूसरा सिम्टम्स है वो ये है फ्रेंड्स कि आपकी चेस्ट में दर्द होना, हल्का हल्का दर्द तो बना रहता है और अगर आपके चेस्ट में भी ऐसे हल्का हल्का दर्द बना हुआ है मीठा मीठा, तो ये बहुत ही सटीक आप अनुमान लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby Boy है। फ्रेंड्स ये लक्षण कहीं ना कहीं मेरे अंदर भी बिल्कुल सही बैठा था जब मैंने baby Boy को कंसीव किया था। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप बहुत ही सटीक अनुमान लगा सकते हो। और मेरी कुछ ऐसी सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे अपने सिम्टम्स भी लिख के दिए थे और बताया भी था कि हमें भी जो ये सिम्टम्स था वो उनके साथ भी मैच हुआ और उनको भी जो है ना baby Boy हुआ था। ठीक है फ्रेंड, तीसरा जो सिम्टम्स है फ्रेंड्स ये बहुत ही सटीक है और बहुत सारी महिलाओं में पाया गया है जिनको baby Boy हुआ है, वो है पेट के निचले हिस्से में दर्द। फ्रेंड अगर आपके भी पेट के निचले हिस्से में दर्द बना रहता है, रहता है मीठा मीठा, और आपको जो है कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है बट फिर भी आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द रहता है, जैसे कि इस महिला ने जो हाथ लगा रखा है नाभि के निचले हिस्से में, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby Boy है। ठीक है फ्रेंड, क्योंकि अगर इसकी मैं आपको डाउट भी क्लियर कर सकती हूँ, अगर आपका एक से लेके तीन महीने चल रहे हैं फ्रेंड्स तो आपके पेट में जो है ना दर्द बन सकता है, क्योंकि उस टाइम पे बच्चे का विकास हो रहा होता है, आपका गर्भाशय जो है अच्छी तरह से विकसित होने लग जाता है, बड़ा होने लग जाता है, इसलिए पेट में दर्द हो सकता है। अगर एक से लेके तीन महीने के बीच में दर्द हो रहा है तो आपको जो है हाथ के ऊपर हाथ रख के नहीं बैठना है, क्योंकि ये दर्द जो हो रहा है ना आपको क्या पता आपका गर्भपात हो जाए, तो आपको जो है थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयरिंग आपकी करके रखनी है। आपको ये नहीं सोचना है कि ये baby Boy के सिम्टम्स होते हैं। इसके बाद मैं आपको ये बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि अगर आपका आठवां और नौवां महीना लग रहा है और तब आपके ये दर्द हो रहा है ना, तो आपको ये डिलीवरी के संकेत देता है, तो इसलिए थोड़ा सा आप जो है सतर्क हो जाइए। वैसे अगर आपकी pregnancy में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है तभी जो है मीठा मीठा आपका दर्द बना हुआ है, तो आप ये फिर समझ सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby Boy है। जब हमको कोई परेशानी नहीं होती pregnancy के दौरान और तब भी ये दर्द बना रहता है, तब जो है ना ओल्ड वाइफ्स ये लक्षणों को देख करके बहुत ही सटीक अंदाज़ा लगा देती हैं कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक baby Boy है। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद जो बहुत ही सटीक लक्षण पाया गया था मेरी पूरी pregnancy में था, वो था एड़ियों में दर्द। एड़ी में अगर आपके दर्द रहता है पूरी pregnancy में और आपसे जो है खड़ा भी नहीं हुआ जाता है, मुझसे भी फ्रेंड बहुत ज़्यादा एड़ियों में दर्द रहता था और मेरे से जो है काम भी नहीं किया जाता था, बट काम करना पड़ता है। तो एड़ी में आपके अगर दर्द बना हुआ है तो अगर आप ये अनुमान इससे लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby Boy है। बट अगर फ्रेंड आपकी भी देखिए जैसे एड़ी में दर्द है, मेरी भी एड़ी में बहुत दर्द रहता था, तो उसके लिए जो है मैंने अपनी कैल्शियम की जो गोली होती है वो तो डॉक्टर लोग वगैरह देते ही हैं, कैल्शियम विटामिन डी वगैरह आयरन वगैरह की, बट उसके अलावा जो है मैंने मखाने खाना जो है सुबह स्टार्ट किए थे। चार मखाने सुबह में खाती थी और वो मैंने एक दो महीने कंटिन्यू अपनी pregnancy में खाए हैं और आज तक जो है ना टचवुड मेरी एड़ियों में या पैरों में दर्द नहीं हुआ है। तो ये जो होती है ना हमारे कैल्शियम की कमी के कारण भी हो सकता है पैरों में और एड़ियों में दर्द। बट ये जो बड़े बुजुर्गों का मानना होता है ना कि एड़ी में दर्द होना baby Boy के सिम्टम्स होते हैं, तो आप इस चीज़ को मान सकते हो। बट अपनी केयरिंग भी आपको करनी है। अगर आपकी एड़ी में दर्द हो रहा है, मुझे पता है बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, तो आप जो है ना मखाने खाइए ताकि आपको जो है रिलीफ मिल सके और आप अपनी एक pregnancy को हेल्दी एंड हैप्पी pregnancy बना सके, ठीक है फ्रेंड। क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आते हैं pregnancy के दौरान जो एक गर्भवती महिला को झेलना पड़ता है। इसके बाद बहुत ही सटीक और बहुत ही मेरे अंदर पूरे 9th month में पाया गया लक्षण था, वो था कमर के अंदर दर्द। अगर आपकी कमर के अंदर भी दर्द जो है मीठा मीठा बना रहता है फ्रेंड, और आपको जो है सोने भी, सो भी आप सही रहे हो। देखिए एक तो कमर में दर्द का सिम्टम्स ये होता है कि आपके baby Boy है, बट मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि कमर में ज़्यादा दर्द आपको इसलिए फेस करना पड़ता है क्योंकि आप अपनी केयरिंग कर रही नहीं हैं। क्योंकि आप गर्भावस्था के दौरान जो है ना आपको लेफ़्ट हैंड साइड सोना चाहिए ताकि बच्चे को जो है ब्लड जो आपके शरीर से जा रहा है और प्लेसेंटा के थ्रू बच्चे को मिल सके और बच्चे को सांस लेने में कोई दिक्कत ना आ सके। अगर आप pregnancy के दौरान बिल्कुल सीधा सोते हो तो आपका जो गर्भाशय का वेट है ना आपकी रीढ़ की हड्डी पे पड़ता है, जिसके कारण आपकी कमर में दर्द हो जाता है और बच्चे को भी पूरा न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है। तो इसलिए जो है आपको लेफ़्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड थोड़ा-थोड़ा चेंज करके अपनी जगह को सोना चाहिए ताकि आने वाले बच्चे को कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना आए। और फ्रेंड आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगी हाथ जोड़ के, मेरी यहाँ पे जो वीडियो है ना वो देखिए नब्बे हज़ार एक लाख तक चली गई है तीन चार दिनों में ही, बट आप लोगों ने मेरा चैनल जो है ना सब्सक्राइब नहीं कर रखा। तो प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, चैनल अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब करा करो और बेल आइकन को ऑन क्या करो ताकि मुझे भी एक मोटिवेशन मिले कि मेरे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं और ताकि मुझे अपनी वीडियो डालने का इंटरेस्ट आए। जब सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते और आप लोग लाइक नहीं करते हो ना तो मुझे वीडियो डालने का इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं आता। तो इसलिए जो है सब्सक्राइब करो अगर आपने मेरा चैनल पहली बार देखा है, ठीक है, ताकि जो है मुझे एक उम्मीद जागे मेरे अंदर और मैं और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाके आ सकूँ, ठीक है। Thank you so much.